Hello students, IB technical classes के अंदर आप सबका स्वागत है। आज हम लोग Cycloconverter के बारे में पढ़ेंगे, जो कि एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बिल्कुल नया टॉपिक है। पिछले यानी इन्वर्टर से इसका कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ पर हम लोग इन्वर्टर का काम क्या था, डीसी को एसी में बदलना। लेकिन Cycloconverter क्या है, ये एक ऐसा डिवाइस है, ऐसा उपकरण है जो कि एसी को एसी में ही बदलता है, यानी इनपुट भी एसी और आउटपुट भी एसी। तो फिर फ़ायदा क्या, तो फ़ायदा ये है कि हम लोग एक फिक्स एसी से वेरिएबल एसी के अंदर बदलते हैं। उसी चीज़ को छोटे से ब्लॉक डायग्राम के अंदर दिखाया है। Cycloconverter एक ऐसा डिवाइस है जिसको हम लोग या जिसकी मदद से हम लोग फिक्स एसी को वेरिएबल एसी में बदल लेते हैं। फिक्स एसी कहने का मतलब क्या हुआ, जिसका वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी फिक्स होता है। वेरिएबल एसी कहने का मतलब जिसका हमारा वोल्टेज एंड फ्रीक्वेंसी वैरी करता है। तो हम लोग इस डिवाइस यानी Cycloconverter की मदद से हम लोग फिक्स वोल्टेज और फिक्स फ्रीक्वेंसी वाले इनपुट को वेरिएबल वोल्टेज वेरिएबल फ्रीक्वेंसी के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। और मेनली तौर से इसका जो यूज़ होता है वेरिएबल फ्रीक्वेंसी के लिए होता है। यानी Cycloconverter का मेन काम हम लोग क्या समझते हैं, यानी इसका क्यों यूज़ किया जाता है, तो हम लोगों को फिक्स इनपुट या फिक्स फ्रीक्वेंसी से वेरिएबल फ्रीक्वेंसी के अंदर कन्वर्जन के लिए। जनरली हमारा 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होता है, तो अगर हमको आउटपुट के अंदर वेरिएबल फ्रीक्वेंसी चाहिए तो ये एकमात्र डिवाइस है जिसकी मदद से हम लोग वेरिएबल फ्रीक्वेंसी को प्राप्त कर पाते हैं और उसका नाम है Cycloconverter। यानी आप चाहिएगा तो 50 हर्ट्ज को 60 हर्ट्ज के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं, 50 हाई, 55 हर्ट्ज के अंदर भी, या कम भी कर सकते हैं 40 हर्ट्ज, 45 हर्ट्ज। यानी आप अपने आवश्यकता के अनुसार, आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार वेरिएबल फ्रीक्वेंसी को प्राप्त कर सकते हैं। तो फिक्स एसी कहने का मतलब यहाँ पर मेनली तौर से हम लोग समझते हैं फिक्स फ्रीक्वेंसी को वेरिएबल फ्रीक्वेंसी के अंदर कन्वर्ट करने वाले डिवाइस को Cycloconverter कहा जाता है। तो ये आपको बेसिक आइडिया मालूम चल गया कि इन्वर्टर, ये Cycloconverter क्या है, इसका क्या उपयोग है, क्यों यूज करते हैं। अब मेनली तौर से ये समझिए कि Cycloconverter यानी फ्रीक्वेंसी को चेंज हम लोग क्यों करेंगे, उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। तो आपने पूरे मशीन के अंदर पढ़ा है 120 एफ बाई पी यानी सिंक्रोनस स्पीड पढ़ा है, जहां पर एन एस बराबर 120 एफ बाई पी होता है, जो कि इंडक्शन मोटर के अंदर, इसके अलावा सिंक्रोनस मोटर के अंदर प्राप्त किया जाता है। तो हम लोग वहां पर क्या करेंगे, जनरल इंडक्शन मोटर के अंदर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को चेंज करके हम लोग स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। इसीलिए इसका बहुत उपयोग होता है Cycloconverter का इंडस्ट्री वगैरह के अंदर, क्योंकि इंडस्ट्री में इंडक्शन मोटर बहुत ज़्यादा पॉपुलरली यूज़ किया जाता है और इंडक्शन मोटर की स्पीड कंट्रोल के लिए हम लोग Cycloconverter का उपयोग करते हैं, जिसकी मदद से हम लोग फ्रीक्वेंसी को चेंज कर लेते हैं और फ्रीक्वेंसी चेंज होगा तो आपकी स्पीड चेंज हो जाएगी अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट। तो ये मेनली तौर से दो तरह का होता है Cycloconverter, एक स्टेप अप होता है और दूसरा स्टेप डाउन Cycloconverter. जैसे ट्रांसफार्मर में पढ़ा था step up step down, voltage बढ़ाते तो स्टेप अप, वोल्टेज घटाते तो स्टेप डाउन। उसी तरह से Step Up Cycloconverter किसको बोला जाएगा, जिसमें हमारा आउटपुट जो फ्रीक्वेंसी होगा वो सप्लाई फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होगा। तो उसी को शॉर्ट में यहाँ पर लिखा है, यदि आउटपुट फ्रीक्वेंसी सप्लाई फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा है तो क्या कहलाएगा, Step Up Cycloconverter कहलाएगा। यानी 50 हर्ट्ज दे रहे हैं, आउटपुट में 60 हर्ट्ज मिल रहा है, तो कौन सा Cycloconverter है, Step Up Cycloconverter. यदि आउटपुट फ्रीक्वेंसी सप्लाई फ्रीक्वेंसी से कम होगी, 50 हर्ट्ज से आउटपुट में 40 हर्ट्ज मिल रहा है, तो यदि आउटपुट फ्रीक्वेंसी सप्लाई फ्रीक्वेंसी से कम होगी तो स्टेप डाउन Cycloconverter कहलाएगा। तो ये मेनली तौर से दो Cycloconverter हम लोगों को पढ़ना होता है, एक Step Up Cycloconverter और दूसरा स्टेप डाउन Cycloconverter. इसके अलावा और भी अगर हम लोग थ्री फेज Cycloconverter की भी बात कर सकते हैं, लेकिन मेनली तौर से जो हम लोगों को single phase step up and step down Cycloconverter पढ़ना होता है, तो हम लोग इसी की चर्चा करेंगे, step up and step down single phase Cycloconverter की। अब यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन हमने लिख लिया, और भी बहुत सारा एप्लीकेशन लिख सकते हैं आप। यहाँ पर लिखा है speed control of AC motor. अब एसी मोटर कहाँ कहाँ यूज होता है, तो आप लिख सकते हैं वॉशिंग मशीन के अंदर यूज होता है, इसके अलावा आपका पेपर मिल्स के अंदर यूज होता है। इसी तरह से बहुत जगह पर आप अलग-अलग करके इसको लिख सकते हैं। तो speed control of AC motor का उपयोग में किया जाता है Cycloconverter, इंडक्शन हीटिंग के लिए, हीटिंग को कंट्रोल करने के लिए, स्टैटिक वीएआर कंपनसेशन के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। तो डिफरेंट जगह पर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को चेंज करके हम लोग बहुत सारा उपयोग कर पाते हैं इस Cycloconverter को। तो ये आप लोगों को आइडिया लग गया बेसिक इंफॉर्मेशन Cycloconverter क्या है, कितने प्रकार का है और इसका यूज कहाँ कहाँ पर है, ये सारी बातें। अब मेनली तौर से हम लोगों को जो पढ़ना है वो single phase step down Cycloconverter, sorry पहला आपका Step Up Cycloconverter होगा, step up cyclo converter. Step down आगे बात करेंगे हम लोग, हम्म, ठीक है। Step up cyclo converter, step up cyclo converter कहने का मतलब क्या हुआ कि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को बढ़ाना है, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को बढ़ाना है। इसका मतलब हम लोग क्या करेंगे कि इनपुट फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी क्या है, साइकिल पर सेकंड। तो साइकिल पर सेकंड अगर हमारे पास फ्रीक्वेंसी के वैल्यू मान के चलते सबसे आसान फ्रीक्वेंसी एक सेकंड में एक अगर साइकिल कंप्लीट कर रहा है तो उसको कितना में कन्वर्ट कर देना, ज़्यादा में कन्वर्ट कर देना, तीन कर सकते हैं, पाँच कर सकते हैं, दस आवश्यकता के अनुसार। तो हम लोग Step Up Cycloconverter के अंदर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को बढ़ाएंगे। अगर हमारा एक फ्रीक्वेंसी मिल रहा है एक सेकंड के अंदर वन हर्ट्ज, तो उस एक सेकंड को हम लोग तीन साइकिल के अंदर कन्वर्ट करेंगे, उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी हम लोग एग्जाम्पल ले रहे हैं तीन साइकिल का। कैसे है ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले समझिए साइक्लो कन्वर्टर के अंदर क्या-क्या चीज़ लगा हुआ है। तो इसमें भी डिफरेंट टाइप होता है, एक मिड पॉइंट होता है, दूसरा ब्रिज टाइप होता है। तो मेनली तौर से मिड पॉइंट आपको सब जगह पर मिलेगा, तो इसीलिए मिड टाइप हम लोग single phase step up cyclo converter की बात करेंगे, जिसके अंदर हम लोग सप्लाई इनपुट भी यानी फ्रीक्वेंसी इनपुट भी कैसा एसी दिखाया हुआ है और लोड के क्रॉस आउटपुट भी कैसा मिलेगा, एसी। तो ये एसी टू एसी कन्वर्टर होता है, जिसमें हम लोग एक फिक्स फ्रीक्वेंसी को वेरिएबल फ्रीक्वेंसी के अंदर चेंज करते हैं। यहाँ पर क्या लगा हुआ है, ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर है, वन इस टू टू रेशियो का है, वीएस सप्लाई है, उतना ही वोल्टेज यहाँ पर मिलेगा प्राइमरी वाइंडिंग में। अब सेकेंडरी वाइंडिंग में वन इस टू टू रेशियो के होने की वजह से, मिड पॉइंट होने की वजह से यहाँ पर भी वीएस मिलेगा, यहाँ पर भी वीएस मिलेगा। क्यों? क्योंकि वीएस कन्वर्ट हो जाएगा टू वीएस में, तो टू वीएस आधा आधा बढ़ गया, वीएस इधर वीएस इधर, यानी हमारे पास एक साइकिल अगर इधर से कंप्लीट होगा तो लोड को वीएस मिलेगा, इधर से कंप्लीट होगा तो इधर भी हमको वीएस मिलेगा, पॉजिटिव मिलेगा निगेटिव मिलेगा, वो हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं। अब यहाँ पर मेनली तौर से क्या करना है हमको, यहाँ पर अब देखिए थायरिस्टर लगा हुआ, नाम अलग कर दिया हम, पी वन एन वन कर दिया, पी टू एन टू कर दिया, चार थायरिस्टर लगा हुआ। अब थायरिस्टर का काम आपको मालूम है, पूरे power electronics में अब तक हम लोग क्या करते हैं, स्विचिंग का काम, ऑन ऑफ करना। तो हम लोग इसी यानी पावर ये थायरिस्टर को ऑन और ऑफ करके हम लोग क्या करेंगे, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी प्राप्त करेंगे। कैसे वेरिएबल होगा आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। तो मान के चलते हैं फर्स्ट हाफ साइकिल में, यानी ये वाला साइकिल है, पॉजिटिव भी होगा निगेटिव भी होगा। तो पॉजिटिव साइकिल के लिए हम बात करते हैं, तो पॉजिटिव साइकिल में ये वाला पोलरिटी क्या होगी, पॉजिटिव साइकिल में ये प्लस होगा माइनस होगा, प्लस इधर ऊपर वाला है तो यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, तो माइनस का अपोजिट इधर प्लस हो जाएगा, प्लस का अपोजिट इधर माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका प्लस वी एस और यहाँ पर प्लस वी एस। लेकिन लोड के क्रॉस क्या होगा वो समझिए। लोड का रेफरेंस क्या माने हुए, ये वाला प्लस टर्मिनल है और ये माइनस टर्मिनल है। करंट इधर से फ्लो होगा, यानी ये आपका रेफरेंस पोलरिटी है प्लस और माइनस। यहाँ पर केवल वोल्टेज की ही बात कर लेंगे, एक फ्रीक्वेंसी जो वोल्टेज का होगा वही करंट का होगा, तो कोई एक चीज़ लेके चलते हैं हम लोग, मान के चलते हैं वोल्टेज का लेके चल रहे हैं, पोलरिटी ये पॉजिटिव है निगेटिव है। ध्यान से देखिएगा, आप समझ में आ जाएगा बहुत आसानी से। अगर हम किसको ट्रिगर कर रहे हैं, P1 को, पॉजिटिव हाफ साइकिल है। पॉजिटिव हाफ साइकिल का मतलब जो पोलरिटी देखा है वो पोलरिटी आपको मिलेगा प्लस माइनस, इधर प्लस माइनस और इधर आपको प्लस माइनस, ये पोलरिटी मिल जाएगा पॉजिटिव हाफ साइकिल में। तो पॉजिटिव हाफ साइकिल के अंदर क्या होगा, यहाँ पर हम लिखा पॉजिटिव हाफ साइकिल के अंदर P1 और N2 फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड के अंदर है या फॉरवर्ड बायस आप बोल सकते हैं। यहाँ पर देखिए पॉजिटिव टर्मिनल है तो प्लस इससे कनेक्ट है एनोड से, यानी ये कैसा है, फॉरवर्ड है। यहाँ पर अब देखिए माइनस किससे कनेक्ट है, इससे कनेक्ट है, तो यहाँ पर N2 क्या हो जाएगा, माइनस टर्मिनल माइनस से कनेक्ट है, इसका मतलब N2 क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस। तो यहाँ पर P1 और यहाँ पर N2, ये दोनों क्या है, फॉरवर्ड बायस, और N1 और P2 अभी रिवर्स बायस है, जब पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा तब। तो हम इसी को ट्रिगर करेंगे, तो हम ट्रिगर कर दिया किसको, P1 को। तो P1 को अगर ट्रिगर करेंगे, ऑन करेंगे, तो यहाँ से साइकिल कंप्लीट हो जाएगा, करंट इधर से फ्लो होगा, इधर से होकर। पॉजिटिव टर्मिनल किससे कनेक्ट है, पॉजिटिव से। निगेटिव टर्मिनल किससे कनेक्ट है, निगेटिव से। तो V naught की जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर हो जाएगा, VS के बराबर होगा जब P1 को हम ऑन करेंगे तब। तो यहाँ पर लिखा जब P1 on होगा तो V naught बराबर होगा किसके, VS के। दूसरी बात, जब हम किसको N2 को ऑन करेंगे तो अब ध्यान से देखिए, यदि N2 को ऑन होगा, N2 on होगा तब प्लस टर्मिनल किससे कनेक्ट है, यहाँ पर लोड के माइनस टर्मिनल से, और माइनस किससे कनेक्ट है, प्लस टर्मिनल से। क्या मतलब हुआ कि यदि N2 on होगा तो करंट तो फ्लो होगा इधर से, लेकिन वोल्टेज की पोलरिटी क्या हो जाएगी, वोल्टेज की पोलरिटी आपकी बदल जाएगी, और वो क्या हो जाएगा, V naught बराबर होगा माइनस वी एस के। जब N2 on होगा तो V naught यानी ये जो वैल्यू हो जाएगी V naught वो बराबर होगा माइनस वी एस के। क्यों? क्योंकि प्लस है माइनस से और माइनस वाला टर्मिनल इधर से देखेंगे तो प्लस से। तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, V2 on होगा तो V naught minus V S के बराबर होगा। ये दो बात समझ में आ गया पॉजिटिव साइकिल में। पॉजिटिव साइकिल में P1 कंडक्ट कर रहा है और N2 कंडक्ट कर रहा है, क्यों कर रहा है, तो ये दोनों फॉरवर्ड बायस है। अब निगेटिव अगर हो जाएगा निगेटिव साइकिल, तो निगेटिव साइकिल में पूरा चेंज हो जाएगा।
पूरा चेंज कहने का मतलब ये वाला माइनस और ये वाला क्या हो जाएगा, प्लस। तो माइनस है तो इधर माइनस और इधर आपका प्लस, प्लस है तो ये वाला माइनस, ये माइनस है तो इधर वाला प्लस, ठीक है। तो अब देखिए माइनस आ गया टर्मिनल, तो कौन फॉरवर्ड बायस हो गया, N1 हो गया। तो N1 क्या हो जाएगा आपका, फॉरवर्ड बायस। नीचे से कौन यहाँ प्लस है तो प्लस जो होगा तो P2 forward bias हो जाएगा, तो P2 negative cycle में P2 क्या है, फॉरवर्ड बायस। तो ये भी क्लियर हो गया होगा कौन फॉरवर्ड बायस होगा जब निगेटिव साइकिल होगा तब। अब यहाँ पर देखते हैं वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज क्या मिलेगा। तो यहाँ पर V naught जब इधर से आपका निगेटिव हाफ साइकिल में N1 on होगा, N1 on होगा तो कहाँ पर N1 on होगा तो निगेटिव टर्मिनल देखिए किससे कनेक्ट है, यहाँ पर निगेटिव साइकिल के अंदर N1 on है तो N1 on होगा तो आपका क्या हो रहा है, N1 on होगा तो V naught किसके बराबर, VS के बराबर। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर पोलरिटी प्लस और ये माइनस, तो निगेटिव हो जाएगा तो पलट जाएगा, निगेटिव होगा तो पलटेगा तो ये माइनस माइनस के साथ हो जाएगा और प्लस प्लस के साथ हो जाएगा। अभी जो पोलरिटी दिखाया हुआ ये कब की बात है, पॉजिटिव हाफ साइकिल की बात है। तो निगेटिव हाफ साइकिल होगा तो यहाँ पर आपका ये माइनस माइनस के साथ हो जाएगा और प्लस प्लस के साथ हो जाएगा। तो N1 on होने की वजह से V naught किसके बराबर हो जाएगा, VS के बराबर हो जाएगा। और दूसरा जब P2 on होगा तब, P2 on होगा तब क्या हो जाएगा, तो V naught जो है, V naught वो किसके बराबर, ये पॉजिटिव टर्मिनल कहाँ पर माइनस, लेकिन कब की बात हो रही है, जब आपका ये प्लस और ये माइनस, ठीक है। और यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सॉरी इधर वाला प्लस टर्मिनल यहाँ से आपका सप्लाई इधर से प्लस प्लस से हो रहा है, लेकिन ये प्लस वाला कब दिखाया हुआ है, जब हमारा पॉजिटिव था तब। अब लेकिन निगेटिव साइकिल में पलट जाएगा तो यहाँ पर निगेटिव हो जाएगा और निगेटिव इधर से प्लस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जब पोलरिटी चेंज हो जाएगी तो ये प्लस वाला माइनस है और माइनस वाला इधर प्लस है, तो प्लस किससे कनेक्ट हो रहा है, माइनस से। तो प्लस जब माइनस से कनेक्ट होगा तो हमारा we not क्या मिलेगा, माइनस वी एस मिलेगा। इतना चीज़ अगर क्लियर हो गया है तो आपको वेवफॉर्म बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। क्या करना है ध्यान से देखिएगा कि ये वेवफॉर्म बना हुआ है, वेवफॉर्म के अंदर सप्लाई लिया है, यहाँ पर जो ब्लैक कलर से हम लोग दिखाया है ये रेफरेंस हमने लिया, यानी एक बार पॉजिटिव साइकिल, अब यहाँ पर पॉजिटिव है तो उसी टाइम में निगेटिव भी फ्लो हो रहा है, तो हम इसीलिए यहाँ पर निगेटिव भी लिया है, ठीक है। तो पॉजिटिव के P1 है तो पॉजिटिव, उसी समय पर क्या हो रहा है, इसके लिए इधर से आपका निगेटिव, तो पॉजिटिव निगेटिव दोनों हम दिखाए हुए हैं एक साथ, ठीक है। अब देखिए ये रेफरेंस हो गया, सप्लाई वोल्टेज हो गया, लेकिन यहाँ पर P1 और N1 को हम ऑपरेट कर रहे हैं अपने आवश्यकता अनुसार। तो यदि हम क्या करेंगे, इधर का एक पॉजिटिव साइकिल के अंदर हम कितना बार, तीन बार इसको ऑन ऑफ करेंगे।
थायरिस्टर को, तो हमारा वोल्टेज यानी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अगर मान के चलिए ये पॉजिटिव साइकिल और ये निगेटिव साइकिल, तो पॉजिटिव निगेटिव मिलाकर वन साइकिल होता है, ये ड्यूरेशन मान लेते हैं वन सेकंड। तो एक सेकंड में हम पूछेंगे फ्रीक्वेंसी कितना है, पॉजिटिव और निगेटिव, या ये निगेटिव ये पॉजिटिव, तो फ्रीक्वेंसी कितना है, तो इस वाले साइकिल में फ्रीक्वेंसी वन हर्ट्ज है। तो वही चीज़ यहाँ पर दिखाया है। ये जो आपका बाहर वाला साइकिल दिख रहा है, ब्लैक कलर से हमने पहले बनाया था इसको, उसके ऊपर ब्लू से ओवरलैप किया है, तो ब्लैक वाला जो कलर है यहाँ से दिखाया है, ये आया पॉजिटिव साइकिल यहाँ पर, ये पॉजिटिव साइकिल और इधर से निगेटिव साइकिल। तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितना है, वन हर्ट्ज है। कब, इनपुट फ्रीक्वेंसी वन हर्ट्ज है। स्टेप अप करना हमको, तो स्टेप अप का मतलब क्या होता है, स्टेप अप का मतलब होता है कि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बढ़ा देना। फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा मतलब नंबर ऑफ साइकिल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। नंबर ऑफ साइकिल बढ़ाना है तो हमको क्या करना है, पॉजिटिव निगेटिव ज़्यादा बार होना चाहिए। तो अब देखिए यदि P1 को आप ऑन करते हैं, P1 को ऑन किया तो P1 को ऑन किया तो वोल्टेज कैसा मिला, प्लस वी एस। तो P1 को ऑन किया तो वोल्टेज कैसा मिला, प्लस वी एस। उसके बाद N2 on हुआ तो N2 on हुआ, ये साइकिल कैसा है, पॉजिटिव साइकिल है। लेकिन पॉजिटिव साइकिल के अंदर जब हमारा N2 on होता है तो वोल्टेज कैसा मिलता है, माइनस वी एस। तो N2 जब ऑन हुआ तो वोल्टेज कैसा मिला, माइनस वी एस मिला, ठीक है। इसके बाद फिर हम किसको ऑन करेंगे, पॉजिटिव ही साइकिल में फिर से P1 को ऑन किया तो P1 को जब ऑन करेंगे तो V naught क्या मिलेगा आपका, प्लस वी एस मिलेगा। आ रहा बात समझ में, क्या कर रहे हैं हम, थायरिस्टर को ऑन ऑफ कर रहे हैं। तो सेम पॉजिटिव ही साइकिल के अंदर एक बार P1 को, फिर N2 को, फिर P1 को, तो ये आपको क्या मिल जा रहा है, एक बार plus V S, minus V S, plus V S, फिर माइनस वी एस। तो इस तरह करने से क्या हो जाएगा कि आपका नंबर ऑफ साइकिल बढ़ रहा है। ये एक पॉजिटिव साइकिल, ये negative cycle, positive cycle, negative cycle. तो इस तरह से क्या हो जाएगा कि आपका नंबर ऑफ साइकिल बढ़ जाएगा। फिर से हम बता रहे हैं आपको कि ये पॉजिटिव साइकिल की बात हुई। पॉजिटिव साइकिल में हम क्या किया है, P1 को ऑन किया तो हमको VS मिला, N2 को ऑन किया तो माइनस वी एन, फिर से आपका P1 को ऑन करेंगे तो हमारा VS मिलेगा। अब देखिए निगेटिव साइकिल के अंदर, निगेटिव साइकिल के अंदर यदि N1 को ऑन करेंगे तो हमारा V naught क्या मिलेगा, VS के बराबर पॉजिटिव। तो अब ध्यान दीजिएगा, निगेटिव साइकिल। निगेटिव साइकिल का मतलब यहाँ के बाद, इस वाले ड्यूरेशन के बाद क्या हो जा रहा है, निगेटिव साइकिल आ जा रहा है। अब निगेटिव साइकिल में हम क्या कर रहे हैं, एन वन को ऑन कर रहे हैं तो हमारा वी नॉट क्या है, वी एस के बराबर, यानी पॉजिटिव मिल रहा है। तो ये देखिए वी नॉट के बराबर क्या, पॉजिटिव। लेकिन आप ध्यान से देखिएगा, इससे तुलना कीजिएगा तो ये निगेटिव है, लेकिन इससे अगर तुलना कीजिएगा निगेटिव वाले से तो यहाँ पर क्या है, ये वाला पॉजिटिव है। तो यहाँ पर वी नॉट इसकी तुलना में ये क्या है आपका, पॉजिटिव है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन वन जब ऑन होगा तो वी नॉट क्या हो जाएगा, वी एस के बराबर, पॉजिटिव वी एस के बराबर। जब पी टू ऑन होगा तो वी नॉट क्या मिल जा रहा है, माइनस वी एस। तो यहाँ पर पी टू जब ऑन हो जाएगा तो माइनस वी एस, ठीक है। ये वाला आपका पॉजिटिव वाला नीचे वाला ग्राफ जो था ये आपका क्या था, माइनस वी एस। तो इधर वाला ग्राफ ऊपर वाला क्या है आपका, आप ये वाला सॉरी ये प्लस था, तो ये वाला क्या है आपका माइनस इस साइड वाला। तो P2 जब ऑन होगा तो हमारा कैसा वोल्टेज मिल रहा है, माइनस वी एस मिलेगा। फिर N1 जब ऑन होगा, N1 ऑन होगा तो V naught किसके बराबर है, N1 ऑन होगा तो V naught आपका प्लस वी एस। क्या मतलब हुआ, मतलब ये हुआ कि हम लोग एक बार ये थायरिस्टर, ये थायरिस्टर, ये थायरिस्टर, ये थायरिस्टर बदल बदल के कर रहे हैं तो पोलरिटी चेंज हो रही है। एक बार हमको plus V S, minus V S, plus V S, इधर फिर निगेटिव होने की वजह से ये प्लस हो गया और ये वाला माइनस हो गया, ये प्लस हो गया। ये आप ध्यान से देखिएगा, आप नंबर पहले टोटल इनपुट वाला क्या था, ये कंप्लीट साइकिल आपका वन हर्ट्स हो रहा था, लेकिन अब आउटपुट का जो ग्राफ बना ये किसका वोल्टेज है, आउटपुट का, ब्लू कलर से जो का, और ब्लैक से जो दिखाया है वो क्या है, इनपुट वोल्टेज का ग्राफ है। दोनों एक ही के अंदर दिखाया गया है। जनरली इसी तरह से सब जगह पर दिखाया हुआ रहता है। आप चाहिएगा तो ऊपर में अलग से भी सप्लाई का दिखा सकते हैं और ये वाला ग्राफ आउटपुट का दिखा सकते हैं। अब यहाँ पर क्या किया हम कि ये अब देखिए यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, तो ये पॉजिटिव ये निगेटिव, तो ये क्या बन गया, वन साइकिल बन गया ये, ठीक है, ये वन साइकिल, और ये क्या बन गया, दूसरा साइकिल, और ये प्लस ये माइनस, ये क्या बन गया, तीसरा साइकिल। तो ऐसा कितना साइकिल बना, तो तीन साइकिल बना। तो इसका मतलब क्या हुआ, फ्रीक्वेंसी आउटपुट में कितना हो गया है, तीन हर्ट्ज हो गया। बात खत्म। बस इतना ही समझना था कि हम लोग क्या करेंगे, with the help of thyristor on and off यानी स्विचिंग, हम लोग सप्लाई वोल्टेज की फ्रीक्वेंसी को जो कि वन हर्ट्ज था, हम यहाँ पर कितना कर लिया है, थ्री हर्ट्ज कर लिया है। एक साइकिल ये हो गया, दूसरा साइकिल ये, तीसरा साइकिल पॉजिटिव निगेटिव है। तो हम लोग इस तरह से क्या कर लिया, थ्री साइकिल के अंदर कन्वर्ट कर लिया। आप ज़्यादा चाहते हैं, छः करना चाहते हैं और ऑन ऑफ कीजिए, जल्दी जल्दी कीजिए, पी वन फिर एन टू फिर पी वन फिर एन टू फिर पी वन एन टू, इस तरह से करते रहिए, जितना फास्ट कीजिएगा उतना ही ज़्यादा नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी आपको मिल जाएगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, Step Up Cyclo Converter हुआ, जिसमें हम लोग ग्राफ की मदद से समझ में आया कि हम लोग फ्रीक्वेंसी अगर वन हर्ट्स इनपुट में देते हैं तो आउटपुट में हम कितना थ्री हर्ट्स के अंदर कन्वर्ट कर लिया इस ग्राफ के लिए। आप ज़्यादा चाहते हैं दूसरा ग्राफ बनाकर आप ज़्यादा भी फ्रीक्वेंसी दिखा सकते हैं, लेकिन ये बनाइए आप, आसान होगा, सारे जगह पर यही चीज़ आपको देखने को मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही, बहुत छोटा सा पोर्शन बच गया है जिसमें हम लोग स्टेप डाउन Cycloconverter की बात करेंगे। केवल सर्किट डायग्राम वही, केवल हम लोग क्या करेंगे, फ्रीक्वेंसी के ग्राफ को चेंज करेंगे स्टेप डाउन के अंदर। इतना ही, थैंक यू।